श्रीम धुम रेमेडी इसमें आपका स्वावत है और हम आपको बताएंगे त्रिफला खाने से कुछ सावभानिया बरतनी आपको बहुत जरूरी है वही बताने जा रहा हूँ दूद वो त्रिफला के सेवन के बीच में दो से ढ़ाई गनते का अंतर होना चाहिए और कमजोर वैती तता गरुवती श्तिरी को बुखार में त्रिफला नहीं खाना चाहिए गी और कभी भी शमान मातरा में नहीं ले न चाहिए यह खतरनाक जहर होता है तरीफला-चुर्ण के 7 के एक गंटे बाद तक चाय, दूड, कईकोफी कुछ भी नहीं लेना चाहि हुआ त्री फ़ल आचून हमेशा ताजा खरीद कर घर पर ही सिमित मात्रा में कि ऑपी स कर त 제यार करें जो ऐसा सिमित मात्र लख sürड़ कि 3-4 मेने में समापत हो जाए वो सीलन से बेचा कर रखें इसका सेवन कर फूना न्याचून बना ले ती चार मेने से ज़्यादा मत्र कियेगा सीलन अगर हो गया तो उसे उठागे भीग दीजिए त्रीफला का सेवन गर्वास था वो डाइडिया में नहीं करना चाहिए धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए